Hello friends, as you know my name is Vikas Kumar और आप लोग देख रहे हैं अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल ADHYAYANtheeffort। तो आज का जो ये वीडियो लेक्चर होने वाला है, इसमें हम लोग, जैसा कि आपको मालूम है, जेयूटी में 2021 में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे power electronics सब्जेक्ट में, उसका जो है वीडियो लेक्चर्स, उसको हम लोग उस क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो आज जो है हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को टैकल करेंगे। तो जो एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके जेयूटी में, जेयूटी का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था, दैट इज 2021 में जो रेगुलर का एग्जाम हुआ था, उसमें जो आपको एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, उसको आज हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे। ये क्वेश्चन 16 मार्क्स का पूछा गया था आपसे, ठीक है, 16 नंबर में ये क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन हम यहाँ लिख देते हैं, क्वेश्चन नंबर ये 3 था। हम सारे क्वेश्चंस को टैकल करेंगे। जो क्वेश्चन मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 अगर अभी हम नहीं बता रहे हैं, 1 बता दिए एमसीक्यू, 2 अगर नहीं बता रहे हैं तो किसी दूसरे वीडियो लेक्चर्स में उसको भी टैकल करेंगे। अभी हमको क्वेश्चन नंबर 3 टैकल कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 3 जो है था, that is with suitable, with suitable circuit diagram, circuit diagram and waveform, waveform describe, describe fully controlled, fully controlled full wave controlled, full wave controlled rectifier with RL load। ये आपको क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। 16 मार्क्स का ये क्वेश्चन है, 16 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, एटलीस्ट आपका 3 टू 4 पेज में आंसर जाना चाहिए, मिनिमम 3 से 4 पेज का तो आंसर होना ही चाहिए। तो <clears throat> आपको हम पहले ही बताए हैं कि आपके सिलेबस में अनकंट्रोल्ड और कंट्रोल्ड दोनों रेक्टिफायर है, लेकिन ज्यादातर जो ट्रेंड देखा जाता है पूछने का, वो कंट्रोल्ड रेक्टिफायर के बारे में पूछा जाता है। अब इस क्वेश्चन के साथ प्रॉब्लम यह है कि इस क्वेश्चन में मेंशन नहीं कर रखा है कि आपको सिंगल फेज का आंसर लिखना है या थ्री फ़ेज़ का आंसर लिखना है। और आप दोनों तो आंसर लिखोगे नहीं, कोई एक ही आंसर लिखोगे। अगर आपका तैयारी अच्छा है सिंगल फ़ेज़ का तो आप सिंगल फ़ेज़ आंसर लिख कर आओ। थ्री फ़ेज़ का अगर आपका तैयारी अच्छा है तो आप थ्री फ़ेज़ का आंसर लिख कर आओ। दोनों को लिखने का पूरा पूरा कोशिश नहीं करना, ठीक है? बहुत ज्यादा पेज हो जाएगा, बहुत टाइम लग जाएगा। सिंगल फ़ेज़ भी आप लिख रहे हो मोर देन इनफ है, या सिर्फ़ थ्री फ़ेज़ लिख रहे हो मोर देन इनफ है, ठीक है? तो आज जो है हम लोग वो डिस्कस करेंगे इसमें सिंगल फ़ेज़, क्योंकि देखिए इसमें आपको कहीं मेंशन नहीं किया, विद सुटेबल सर्किट डायग्राम लिखा है and waveform describe fully controlled full wave. अब किसका, सिंगल फ़ेज़ का या थ्री फ़ेज़ का? इस क्वेश्चन के अंदर मेंशन ही नहीं कर रखा है। तो जिन बच्चों को सिंगल फ़ेज़ की अच्छी तैयारी वो सिंगल फ़ेज़ कर लेंगे, जिन बच्चों को थ्री फ़ेज़ की अच्छी तैयारी है वो थ्री फ़ेज़ ही करेंगे। फिर सिंगल फ़ेज़ के अंदर भी आपका मिड मिड पॉइंट कनेक्शन होता है, इसके अलावा आपको एक ब्रिज रेक्टिफायर वाला भी ब्रिज टाइप कनेक्शन भी होता है। तो आप दोनों में से कोई एक कर लो, ठीक है, क्योंकि सिंगल फ़ेज़ भी दो है, एक आपका मिड पॉइंट कनेक्शन होता है, एक आपका ब्रिज टाइप कनेक्शन होता है। सिमिलरली थ्री फ़ेज़ के अंदर भी सेम कहानी है, तो आप किसी एक का काम कर लो, ठीक है। तो हम लोग जो है वो सिंगल फ़ेज़ आज कैसा कर रहे हैं, तो ब्रिज टाइप, ठीक है, सिंगल फ़ेज़ ब्रिज टाइप हम आपको बताते हैं, थोड़ा आसान भी है, ठीक है। Single phase bridge type, I hope आप लोग ये क्वेश्चन देख लिए होंगे। हम ये क्वेश्चंस को मिटा देते हैं, ठीक है। तो before starting the starting to solve the question, ठीक है, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक जरूरी इंफॉर्मेशन है कि अध्ययन में जो आफ्टर diploma जो है, diploma के बाद SSC-JE, आपको जेएसएससी जेई और जो जितने भी PSU जेई है, इनका जो प्रिपरेशन है, कोचिंग है, वो आप कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको वैसे तो फीस ट्वेंटी थाउजेंड है, लेकिन आपको इतना पे करने का आवश्यकता नहीं है, ये कंप्लीटली फ्री आप कोचिंग कर सकते हो। तो इसके लिए एक स्कॉलरशिप टेस्ट जो है वो अध्ययन जो है वो ऑर्गेनाइज कर रहा है, ठीक है, जिसमें टॉप फोर्टी जो बच्चे होंगे, टॉप जो फोर्टी बच्चे होंगे, चाहे वो मैकेनिकल के हो, सिविल के हो या इलेक्ट्रिकल डबल ई, डबल ई या ट्रिपल ई, जो, जो दोनों BRANCH है उनके बच्चे हो, तो इलेक्ट्रिकल में और डबल ई ट्रिपल ई में फोर्टी बच्चे, मैकेनिकल में फोर्टी और सिविल में फोर्टी, ऐसे टॉप फोर्टी स्टूडेंट्स कंप्लीटली उनका फीस जो है वो माफ रहेगा, ठीक है। उसके अलावा जो और भी रैंक लाएँगे, किसी को एट्टी परसेंट का डिस्काउंट है, आ, उसके बाद आपको सिक्सटी परसेंट का भी डिस्काउंट है, तो वो अपना डिस्काउंटेड रेट पर भी उसके बाद जो रैंक ला रहे हैं वो आप वहां पर बहुत ही नॉमिनल रेट में आप कोचिंग कर सकते हो। इसका जो पूरा डिस्क्रिप्शन है, इसके बारे में जो वीडियो है वो इस, इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें इससे रिलेटेड जो वीडियो है जो समझाए हैं हम, उसका लिंक आपको दिया गया है। बाईस मई, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मई को आपका एग्जाम कंडक्ट होगा, कंप्लीटली ऑनलाइन मोड में होगा, आप घर बैठे आराम से एग्जाम दे सकते हो, ठीक है।
किस तरह का क्वेश्चन उस स्कॉलरशिप टेस्ट में पूछा जाएगा, इसका भी आपको एक वीडियो हम प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। बहुत ही नॉर्मल सा क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चंस रहेंगे, उनमें किसी तरह का टेक्निकल कोई बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं रहेंगे। आपका, अ, जो, अ, एप्टीट्यूड है, रीजनिंग है, जो जीके जीएस है, इनके क्वेश्चंस रहेंगे। और आपको बहुत ही बेसिक जो आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का जो पेपर रहता है या मैकेनिकल वालों का मैकेनिकल इंजीनियरिंग का जो पेपर रहेगा या सिविल वालों का जो सिविल इंजीनियरिंग का पेपर रहेगा, वो बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस इसमें रहेंगे, ठीक है। तो आप ये 22 मई को एग्जाम है, आप दे सकते हो। कैसे आपको एग्जाम में एनरोल होना उस लिंक पे दिया गया, आपको बस एक नंबर पे अपना डिटेल्स जो है वो फॉरवर्ड कर देना है, ठीक है, और आपका काम हो जाएगा, ठीक। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, 22 मई को एग्जाम होगा, 30 मई को आपको रिजल्ट अनाउंस्ड होगा, ठीक है। गर्ल्स कैंडिडेट के लिए स्पेशल ऑफर है, तो आप लोग जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ठीक है, आप वीडियो को चेक कीजिए, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। तो हम लोग जो है वो क्या देख रहे हैं, हमको बनाना है सिंगल फेज, हम करेंगे single phase, single phase full wave controlled rectifier, controlled rectifier with RL load, ये हम लोग देखने वाले हैं। यही आपका क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। कौन सा हम लोग देखने वाले हैं, तो bridge type, bridge type connection देखने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले एग्जाम में क्या करिएगा, इसका एक अच्छा सा neat and clean circuit diagram जो है वो बनाइएगा, ठीक है। तो हम एक सर्किट डायग्राम बना रहे हैं, ठीक है, ब्रिज टाइप का। ये आपका सर्किट डायग्राम हो गया ब्रिज टाइप में, ये सारे आपके थायरिस्टर्स हो गए, ठीक है। और यहां पर आप क्या कर लो, एक लोड लगा लो, ये आपका आरएल लोड हो गया, ठीक है। This is a RL load. इसके क्रॉस वोल्टेज कितना है, we not है। यहां पर आप एक कनेक्शन जो है वो प्रोवाइड करोगे, ये ए है, ये बी है, ये सिंगल फेज एसी सप्लाई से आप इसको कनेक्ट कर दोगे। इस एसी सप्लाई का जो इक्वेशन रहेगा, वीएस का equation, that is VM sine of omega T रहेगा, ठीक है। थायरिस्टर का नाम आपको देना है, this is T one, this is T four, this is T two, this is T three. अगर जिन बच्चों को नाम याद करने में दिक्कत होगा उनके लिए एक दिक-, आप बता रहे हैं, देख लीजिए, ये वन है, ये फोर है, इसका सम पांच होना चाहिए। टी वन टी फोर, एक और चार को जोड़िएगा पांच, दो और तीन को जोड़िएगा पांच, तो इसका सम आना चाहिए पांच। अगर आप टी वन टी टू यहाँ लिख रहे हैं और ये टी थ्री यहाँ कर दीजिएगा तो तीन और एक, ये टी, टी थ्री अगर आप यहाँ कर दीजिएगा तो इसको जोड़िएगा आप तो पांच नहीं आएगा। इसको जोड़ना है, एक ही ब्रांच में ये जो, जो लगा रखे हैं, इसको जोड़िएगा तो पांच आना चाहिए। जैसे यहाँ टी वन को जोड़ रहे हैं टी फोर को जोड़ रहे हैं तो चार और एक पांच, दो और तीन पांच। अगर आप तीन यहाँ कर दिए फिर जोड़िएगा तो आपको पांच नहीं आ रहा है, तो आप समझिए गलत है आपका कनेक्शन, ठीक है। तो आपको ऐसे रखना है टी वन यहाँ पर टी फोर, टी टू यहाँ पर टी थ्री, ताकि आपका सम क्या है पांच आए, ठीक है। I hope इतना आपको दिमाग में गया होगा। अब क्या है, आप सबसे पहले जब सर्किट डायग्राम बना लेते हो तो थोड़ा सा सर्किट डायग्राम के बारे में दो लाइन जैसा जरूर लिख दो कि दिस इज अ, आप चाहें तो साथ में नोट्स बना सकते हैं, this is a single phase full wave controlled rectifier with RL load. दूसरा पॉइंट लिखोगे, the voltage across the load is V naught. Load के क्रॉस वोल्टेज V naught है। Thyristor connection is a bridge type and their connections are shown in the circuit diagram. The single phase supply voltage Vs is equal to Vm sin omega t is given at the input terminal. ठीक है, ये है आपका सिंपल सा चीज। हाँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप बिगनिंग में लिख सकते हो, the main function of the rectifier is to convert AC into DC.
ठीक है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करने का ये काम करता है। मतलब यहाँ आप सप्लाई एसी दे रहे हो तो ये जो आपको लोड के क्रॉस जो यहाँ पर वोल्टेज मिलेगा, this is a DC voltage, this is the main function of the rectifier. तो ये आप कुछ इंट्रोडक्शन पॉइंट जो है इस सर्किट डायग्राम के जस्ट नीचे लिखिएगा। आप वीडियो को पॉज करके इन पॉइंट्स को आप अपने नोटबुक में लिख सकते हो। इतना लिखने के बाद जो होता है, अब आपको ऑपरेशंस को समझाना है, ठीक है। तो देखिए <clears throat> हम लोग ऑपरेशन को जो है समझते हैं कि ये सर्किट काम कैसे करता है, ठीक है, काम कैसे करेगा। पहला चीज जो है, यहाँ पर आपका एसी सप्लाई इस तरह से जा रहा होगा, जीरो टू पाई, और ये है टू पाई, ये है सप्लाई वोल्टेज वीएस। ऐसा आपको एसी सप्लाई होगा। तो जब ये AC supply zero to pi जाएगा, ठीक है, उस टाइम में स्टोरी क्या रहेगा, ठीक है। तो जब आपका जीरो टू पाई जाएगा, हम क्या करते हैं, थोड़ा सा ये वाला मिटा लेते हैं ताकि मेरे पास जगह थोड़ा बन जाए, ठीक है। I hope आप लोग लिख लिए होंगे। तो अब ये मिटा देते हैं क्योंकि हमको इधर वेवफॉर्म बनाना है और ऑपरेशंस यहाँ समझा रहे हैं। तो आपका जीरो टू पाई किसका, सप्लाई का। तो सप्लाई का जब जीरो टू पाई जाएगा तो ये वाला वेवफॉर्म आएगा, इतना ही ये वेवफॉर्म आ रहा है सप्लाई का। जब सप्लाई का ये वेवफॉर्म आता है तो उस टाइम में ये सर्किट कैसे काम कर रहा है, ये थायरिस्टर्स कैसे काम कर रहा है, वो आपको बताना पड़ेगा। तो जीरो टू पाई में आपका क्या होगा कि थायरिस्टर जो होगा, इसमें अगर आप देखिएगा तो इसका पॉजिटिव हाफ साइकिल ऐसे चलेगा, तो पॉजिटिव हाफ साइकिल मतलब ऊपर प्लस और ये नीचे माइनस। तो ये प्लस का मतलब वो ये किससे जुड़ा हुआ है, ए से, तो ए क्या हो गया आपका प्लस, और ये किससे जुड़ा हुआ है आपको बी से, तो बी क्या हो गया माइनस। तो जीरो टू पाई में आपका जो है ये टर्मिनल जो है वो कैसा है, ए क्या है आपका पॉजिटिव है और बी क्या है आपका नेगेटिव है, ठीक है। इस टाइम में जो वोल्टेज का वेवफॉर्म मिलेगा ये वी ए बी मिलेगा, this is your supply voltage V A B. देखिए यहां पर जो पहला लिखते हैं ये हमेशा पॉजिटिव वाला क्वांटिटी लिखेंगे। पॉजिटिव क्वांटिटी क्या है, ए है, तो ए हम पॉजिटिव लिखे, अब बी क्या है नेगेटिव, तो ऐसे लिखते हैं। तो वी ए बी लिखे तो हमारा ए क्या होगा पॉजिटिव और बी क्या होगा नेगेटिव। अगर कोई बंदा लिखा बी ए तो बी ए मतलब बी होना चाहिए पॉजिटिव और ए होना चाहिए नेगेटिव। जो पहला रहेगा वो प्लस होता है, दूसरा वाला माइनस होता है। जैसे यहां पर ए क्या है, ये प्लस है और बी क्या है माइनस है, तो ऐसे लिखते हैं। तो आपका सप्लाई वोल्टेज अभी क्या है जीरो टू पाई में वी ए बी है, ठीक है, ये आपका कहानी है, ठीक है। इस टाइम में जब ये ए प्लस रहेगा, ठीक है, तो कौन सा थायरिस्टर फॉरवर्ड बायस रहेगा, टी वन या टी फोर। देखो थायरिस्टर जो होता है उसका सिंबल ऐसा रहता है, ठीक, इसमें ये जो हिस्सा रहता है ये हो गया एनोड और ये वाला जो हिस्सा रहता है ये कैथोड हो गया। तो एनोड अगर पॉजिटिव और कैथोड अगर नेगेटिव होता है तो थायरिस्टर आपका फॉरवर्ड बायस्ड कहलाता है, ठीक है। तो देखो अगर ए यहां पर प्लस है तो ये वाला थायरिस्टर T1 ये पॉजिटिव की तरफ है, ये वाला, ये वाला हिस्सा क्या है, प्लस की तरफ है, ठीक है, और ये वाला हिस्सा यहां पर क्या है, ये प्लस की तरफ है, ठीक है। तो ये T4 क्या हो जाएगा, रिवर्स बायस्ड, और T1 क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड बायस्ड। तो जीरो टू पाई ऑपरेशन में होगा T1 forward biased, ठीक है। उस तरह से B नेगेटिव होने का मतलब T2 reverse bias और T3 forward bias. तो T1 and T3 are forward biased है, ठीक है, और आपका T2 and T4 are reverse biased. ये आपको क्लियर होना चाहिए। जीरो टू पाई इतना ऑपरेशन आपका काम करेगा, ठीक है, जीरो टू पाई इतना ऑपरेशन आपका काम करने वाला है, ठीक है। आगे आपको बात समझ में? चलिए, इस सिचुएशन में आप ऐसा बोल सकते हो कि थायरिस्टर जो T2 है ये आपका काम ऐसे नहीं करेगा, तो इसको हटा दीजिए, ठीक है। थायरिस्टर T4 है, ये भी रिवर्स बायस है, तो इसको आप हटा दीजिए, यानी सर्किट में आपका सिर्फ T1 और T3 दिख रहा है। तो यहां से जो करंट आपका चलेगा ये ऐसे पॉजिटिव से निकलेगा सप्लाई का, यहां आएगा तो नीचे तो कोई थायरिस्टर काम नहीं कर रहा है, तो ये T1 से होता हुआ ये करंट अभी तक तो आएगा नहीं, ओपन है, यहां आएगा लोड के पास, ऐसे चलेगा, T1 से होता हुआ ये लोड से होता हुआ इस तरह से आएगा और T3 से होता हुआ ये आपको इधर चला जाएगा। तो आपका करंट कैसे कंडक्ट कर रहा है, तो करंट जो होगा, करंट हम यहां लिख देते हैं करंट will या करंट विल फ्लो बोलिए, करंट विल फ्लो फ्रॉम कहां से कहां करेगा, फ्रॉम सोर्स, सोर्स टू कहां जगह जाएगा, सोर्स से T1 के पास, सोर्स से आएगा A के पास, A से कहां जाएगा, T1 के पास, T1 से कहां आएगा, लोड के पास, RL load है हमारा, और यहां से कहां जाएगा, लोड के बाद T3 में जाएगा, T3 से कहां जा रहा है, तो T3 से B के पास आ रहा है, और B के पास से फिर ये कहां वापस चला जा रहा है, सोर्स के पास। देख लो इस तरह से आपका करंट फ्लो कर रहा है, सोर्स से A, A से T1, T1 से लोड, लोड से T3, T3 से B, B से अगेन सोर्स। ये आपका जीरो टू पाई का ऑपरेशन हुआ, पहला चीज। दूसरी चीज क्या है कि आपका T1 और T3 forward biased जरूर है, ठीक है, बट इसको जब तक आपको थायरिस्टर का पता होगा कि थायरिस्टर जो होता है सिर्फ फॉरवर्ड बायस्ड होने से काम नहीं बनेगा। थायरिस्टर फॉरवर्ड बायस्ड है तो ये इसमें दो मोड आ जाते हैं। एक मोड को हम लोग बोलते हैं फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, और दूसरे मोड को बोलते हैं फॉरवर्ड कंडक्शन मोड। ठीक है, तो जब तक आप थायरिस्टर को, आपका थायरिस्टर फॉरवर्ड बायस्ड है मतलब वो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है, लेकिन जब तक आप उसको फायरिंग पल्स यानी ट्रिगर नहीं करोगे तब तक वो फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में नहीं जाएगा। तो यहाँ से यहाँ जाने के लिए आपको उसको अल्फा एंगल पे ट्रिगर करना जरूरी है। जब तक आप ट्रिगर नहीं करोगे वो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग से फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में शिफ्ट नहीं करेगा। ठीक है, तो आप जो है किसी पर भी alpha is equal to 10 degree, 15 degree, 60 degree, 40 degree, आप कोई भी एक वैल्यू पर आप ट्रिगर करोगे तभी जाकर ये थायरिस्टर जो होता है वो फॉरवर्ड ब्लॉकिंग से फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में जाएगा। तो इसका मतलब thyristor T one, T three, T three तब तक ट्रिगर नहीं होगा जब तक कि आप फायरिंग पल्स नहीं दोगे। और आप फायरिंग पल्स कब दोगे? तो omega T is equal to alpha पे दोगे। तो आप जीरो टू पाई के ऑपरेशन में लास्ट पॉइंट क्या लिखोगे, यहां लिख देते हैं thyristor T one and T three will conduct when a firing pulse, when a firing pulse at omega t is equal to alpha is given. Thyristor T1 T3 कब कंडक्ट करेगा? जब आप एक फायरिंग पल्स दोगे omega t is equal to alpha पर, तब। इन पॉइंट्स को आप वीडियो पॉज करके जीरो टू पाई वाले सेक्शन में आप लिख लो। ठीक है, ए पॉजिटिव रहता है, बी नेगेटिव रहता है, वोल्टेज सप्लाई वी ए बी मिलेगा, T one T three forward biased होगा, T two T four reverse biased होगा। ये आपका करंट इस तरह से फ्लो करेगा और ये आपका पॉइंट हो गया और ये आपका सर्किट डायग्राम हो गया जीरो टू पाई के बीच में। जीरो टू पाई के बीच में ऐसा आपको सर्किट डायग्राम देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आप आराम से वीडियो पॉज करके इन पॉइंट्स को लिख लो। जब ये पॉइंट्स लिख लेते हो तब जो है हम लोग इसका वेवफॉर्म बनाना शुरू करने वाले हैं। ठीक है, तो देखो हम लोग यहाँ एक वेव इसको बना देते हैं, एक वेवफॉर्म बनाएंगे। ठीक, पहले हम लोग सप्लाई वोल्टेज बनाएंगे। ये सप्लाई वोल्टेज है, ये ओमेगा टी है। ठीक है, ये जो है ये वी ए बी का सप्लाई वोल्टेज, ये वी ए बी लिए ऐसा फ्लो करेगा। ठीक है, फिर आपका इसी टाइम में वी बी ए भी रहेगा, तो वी बी ए के बारे में थोड़ा देर में अभी हम बताएंगे।
ये है वीबीए का वेवफॉर्म, ठीक है। तो वीबीए के बारे में जो है हम वो थोड़ी देर में आपको बताएंगे, ठीक है। अभी आप इतना मान के चलो। फिर आप बनाओगे किसका, आउटपुट वोल्टेज वी नॉट का। फिर आप एक वेवफॉर्म बनाओगे, वो करंट I not के लिए बनाओगे, ठीक है। इसके अलावा जो है थोड़ा सा इसको हम छोटा कर लेते हैं करंट I not के लिए, क्योंकि नीचे हमको एक और वेवफॉर्म बनाना है। ये आप बनाओगे करंट I not के लिए। फिर आप एक वेवफॉर्म बनाने वाले हो T1 और T3 के क्रॉस जो वोल्टेज रहेगा उसके लिए, और एक आप वेवफॉर्म बनाने वाले हो T2 और T4 के क्रॉस, ठीक है। चलो, तो कुल मिलाकर आपके इतने वेवफॉर्म्स जो है वो बनेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर देखते हैं तो ये है हमारा जीरो, ये है हमारा पाई, ये है हमारा टू पाई, यहां पर मिलेगा थ्री पाई। आप ऐसे जो है खींच लो और यहां से आप ऐसे खींच लो, ठीक है। अब आपका जो है ये इस जगह पर कौन सा थायरिस्टर कंडक्ट कर रहे हैं, T one T three conduct कर रहा है, ठीक है। तो आप यहां पर एक, आप इस जगह पर एक क्या दिए हो, फायरिंग पल्स अल्फा। ये क्या है, omega T is equal to alpha. यहां पर आप फायरिंग पल्स दोगे, जैसे ही आप फायरिंग पल्स दोगे उसके बाद ही आपका थायरिस्टर कंडक्ट करेगा, उससे पहले थायरिस्टर कंडक्ट नहीं करने वाला है। तो यहां पर आपका T one T three forward bias जरूर है, लेकिन अभी आपका फॉरवर्ड कंडक्शन मोड में नहीं है। तो जीरो से लेके अल्फा के, यानी अल्फा से पहले, अल्फा से पहले आपका T one T three forward bias तो है पर कंडक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। अल्फा के बाद वो कंडक्ट करना शुरू करेगा। तो जैसे ही वो अल्फा के बाद कंडक्ट करना शुरू करेगा तो ये थायरिस्टर वोल्टेज का इतना वेवफॉर्म को पकड़ लेगा, ये वाला वेवफॉर्म को पकड़ेगा। तो जब पकड़ेगा तो वेवफॉर्म कुछ ऐसा आपको दिखेगा, ऐसा, ठीक है। और ये आपका है वी ए, मतलब ये आपका वी ए बी, ये पल्स आपको वी ए बी मिलेगा, ठीक है। और यहाँ थायरिस्टर कौन सा कंडक्ट कर रहा है, फिलहाल अभी आपका टी वन और टी थ्री कंडक्ट कर रहा है, ठीक है, ये कंडक्ट कर रहा है, ठीक। अभी यहां पर चलेंगे यहां तक, ये पाई है आपका, तो जी अल्फा टू पाई ये आपका thyristor T one T three फिलहाल अभी आपको कंडक्ट कर रहा है। इसके बाद पाई के बाद क्या होगा, ये अल्फा से पहले हम थोड़ा देर में समझाएंगे, अल्फा से पहले का स्टोरी थोड़ी देर में समझाएंगे, इसके बाद का स्टोरी हम लोग अभी देखेंगे। करंट कैसा होगा तो करंट के बारे में भी समझेंगे, ठीक। अब देखो एक चीज, जब ये करंट इस तरह से फ्लो कर रहा होगा तो जब एंटर करता है किसी एलिमेंट में तो पॉजिटिव देते हैं, निकलता है तो नेगेटिव देते हैं। इंडक्टर के साथ भी वैसा ही होगा, इंडक्टर में एंटर करेगा तो पॉजिटिव, निकलेगा तो नेगेटिव देंगे। और इंडक्टर एक एनर्जी स्टोरिंग डिवाइस है, जब करंट ऐसे फ्लो करेगा तो ये एनर्जी क्या कर लेगा, स्टोर करेगा। तो एनर्जी स्टोर करेगा तो अचानक से एनर्जी स्टोर नहीं करेगा, ग्रेजुअली धीरे धीरे एनर्जी स्टोर करेगा, तो करंट भी ग्रेजुअली धीरे धीरे राइज करेगा। तो करंट को भी हम लोग क्या किए, ग्रेजुअली धीरे धीरे राइज करवा दिए, ठीक है। ये करंट हमारा अल्फा टू पाई ग्रेजुअली धीरे धीरे राइज किया, यानी यहाँ पर पूरा एनर्जी स्टोर कर लिया। T1 T3 के क्रॉस क्या हो रहा है, तो देखो T1 और T3 ये दोनों कंडक्ट कर रहे हैं। कंडक्ट करने के मतलब इसके जब भी ये कंडक्ट करेंगे, कोई भी थायरिस्टर जब भी कंडक्ट करता है तो उसके क्रॉस वोल्टेज जीरो हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये शॉर्ट करता है, कंडक्ट करते वक्त एक शॉर्ट सर्किट जैसा बिहेव करता है। तो इसके क्रॉस वोल्टेज जीरो, इसके क्रॉस वोल्टेज जीरो। याद रखना क्या पॉइंट बता रहे हैं, जब भी कोई थायरिस्टर कंडक्ट करेगा तो उसके क्रॉस वोल्टेज जीरो हो जाएगा। तो T1 और T3 दोनों के क्रॉस वोल्टेज क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो अल्फा से लेके पाई के बीच में T1 T3 के क्रॉस वोल्टेज कैसा मिलेगा, जीरो वोल्टेज मिलेगा। T2 और T4 ये दोनों कंडक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये जब दोनों कंडक्ट नहीं कर रहे हैं तो इनके क्रॉस किसके क्रॉस कैसा वोल्टेज मिलेगा, तो सप्लाई वोल्टेज मिलेगा, ठीक है। इनके क्रॉस कैसा वोल्टेज मिलेगा, तो सप्लाई वोल्टेज मिलेगा। अब ये कंडक्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये रिवर्स बायस्ड है। ए के पॉजिटिव होने से ये टी जो यहाँ पर T2 है, ये T2 है यहाँ पर, और यहाँ पर क्या है, T3 है। तो T2 reverse bias है और T sorry T4 reverse, T2 और T4 है। तो T2 और सॉरी T4 यहां रहता है एंड T2 यहां रहता है, ठीक है। तो यहां पर मेरा क्या है, T2 और T4 ये दोनों रिवर्स बायस है। जब भी रिवर्स बायस रहते हैं तो देखो A यहां ये A पॉजिटिव होने की वजह से T4 reverse bias है और यहां पर B के नेगेटिव होने की वजह से T2 reverse bias है, तो ये दोनों रिवर्स बायस है, ठीक है। तो इनके अक्रॉस सप्लाई वोल्टेज तो रहेगा, लेकिन कैसा, उल्टा वाला। तो ये इनका रिवर्स सप्लाई वोल्टेज है, ये रिवर्स सप्लाई वोल्टेज है। तो यही रिवर्स सप्लाई वोल्टेज जो है मिलेगा। देखो अल्फा से बाद यहां से, अभी हम अल्फा से पाई बना रहे हैं तो ये वाला इतना वेवफॉर्म मिलेगा। अभी हम फिलहाल इतना बना रहे हैं, ठीक है, आगे और सुधार करेंगे, ये मिलेगा, ठीक है। T2 T4 के क्रॉस ये वोल्टेज अभी देखने को मिल रहा है, ठीक। तो ये वेवफॉर्म जो है हम बनाए वो अल्फा से लेकर पाई तक बनाए। अब पाई से लेकर टू पाई के बीच में अब फिर इस स्टोरी को हमको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम लोग का स्टोरी किसके किसके बीच लिखेंगे, पाई टू टू पाई लिखने वाले हैं। तो पाई टू टू पाई में ये सप्लाई का ये वाला नेगेटिव पल्स घुसेगा, सप्लाई का देख लो ये नेगेटिव पल्स आया ये वाला। तो जब ये नेगेटिव आएगा पाई टू टू पाई तो उस टाइम में ए क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, और ये नेगेटिव अब घुसेगा ना, तो नेगेटिव मतलब यहाँ पॉजिटिव, ये माइनस और ये प्लस, तो ए क्या हो गया माइनस और यहाँ पर बी क्या हो गया प्लस हो गया, ठीक है। तो ए मेरा नेगेटिव हो जाएगा और बी मेरा क्या हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग वीएबी नहीं लिखेंगे, अब हम लोग क्या लिखेंगे, वीबीए लिखेंगे, ठीक है। देखो इसीलिए हम लोग इसमें pi to two pi waveform किसको बनाते हैं, वीबीए। सप्लाई क्या मिलता है, वीबीए, क्योंकि जो पॉजिटिव रहता है उसको पहले लिखते हैं, तो बी पॉजिटिव है, बी पहले लिखेंगे, ए नेगेटिव तो ए पहले लिखेंगे, बाद में लिखेंगे ए को। इस टाइम में टी वन टी थ्री क्या हो जाएगा, रिवर्स बायस्ड हो जाएगा, रिवर्स बायस्ड हो जाएगा। और T one T four T two T four क्या हो जाएगा, तो फॉरवर्ड बायस्ड हो जाएगा। यानी टी वन और टी फोर क्या हो जाए, टी वन और टी थ्री क्या हो जाएंगे, रिवर्स बायस्ड, तो ये हट जाएंगे। ये टी वन और टी थ्री को हम लोग हटा दिए, रिवर्स बायस है। और टी टू और टी फोर क्या हो जाएंगे, फॉरवर्ड बायस्ड हो जाएंगे। इस तरह से हम लोग कंडक्ट कर देंगे तो सर्किट डायग्राम कुछ ऐसा दिखेगा। अब करंट जो है नेगेटिव टर्मिनल तो चलेगा नहीं, करंट हमेशा कैसा चलेगा, पॉजिटिव टर्मिनल से। तो हम लोग करंट का डायरेक्शन देखेंगे, करंट कैसे फ्लो करेगा, ठीक है। अब हम लोग करंट का डायरेक्शन देखने वाले हैं, ठीक है। तो बनाते हैं करंट कैसा चलेगा, करंट किस तरह से फ्लो करेगा, ठीक। देखो यहां पॉजिटिव टर्मिनल है तो करंट अब इधर से फ्लो करेगा, सोर्स से कहां जाएगा, ये बी तक गया, बी से ये टी टू तक जाएगा, टी टू से इधर तो आएगा नहीं, टी फोर ओपन है, इधर जाएगा, लोड से होता हुआ यहां आएगा, ठीक है। फिर टी फोर से होता हुआ कहां पहुंचेगा, ए पर, ए से होता हुआ फिर ये सोर्स तक वापस आएगा। तो करंट कैसे फ्लो करेगा, करंट फ्लो कैसे करेगा, तो करंट करेगा सोर्स टू कहां गया है, ये बी पर, बी से कहां गया है, टी टू पर, टी टू से कहां गया है, लोड पर, लोड से कहां आया है, टी फोर पर, टी फोर से कहां आया है, ए पर, और ए से वापस किस पे चला गया है, सोर्स पे। तो इस तरह से आपको करंट जो है वो कंडक्ट करेगा, ठीक है। अब देखो एक चीज, जैसे ही आप पाई से टू पाई के बीच में ऑपरेशन करना शुरू करोगे तो ये T, T two T four जो है ये फॉरवर्ड बायस तो है, लेकिन तब तक कंडक्ट नहीं करेगा जब तक कि आप इसको फायरिंग पल्स नहीं दोगे। मतलब आप फायरिंग पल्स यहां दोगे, omega T is equal to pi plus alpha पे, यहां से यहां तक पाई है, फिर यहां से यहां तक क्या है, अल्फा है, तो पाई प्लस अल्फा पे आप क्या दे रहे हो, फायरिंग पल्स दे रहे हो। तो आपका यहां से अब कंडक्ट करना शुरू होगा। तो अब होता है कि पाई से लेकर इस जगह से लेकर इस पाई प्लस अल्फा के बीच ऑपरेशन कैसा रहेगा। देखो पाई से लेकर पाई प्लस अल्फा के बीच ऑपरेशन ऐसा रहेगा कि ये जो आपका टी वन और जो टी थ्री था ये रिवर्स बायस पाई के बाद हो जाना चाहेगा, पर हो नहीं पाएगा, हो जाना चाहेगा पर हो नहीं पाएगा, क्योंकि ये इंडक्टर जो है ये एनर्जी रिलीज करके बैठा है पूरा। अब जब तक ये एनर्जी, ये सॉरी एनर्जी स्टोर करके बैठा है, अल्फा से लेकर पाई के बीच में इंडक्टर क्या करके बैठा है, एनर्जी स्टोर करके बैठा है। अब जब तक ये इंडक्टर अपना एनर्जी रिलीज नहीं करेगा, ये इस टी टू टी फोर को ऑन होने नहीं देगा। यानी तब हम लोग इंडक्टर का एनर्जी रिलीज होने के बाद ही टी टू टी फोर को फायरिंग पल्स देंगे। तो इंडक्टर को एनर्जी रिलीज कैसे करेगा, तो इंडक्टर वापस से अपना जो स्टोर्ड एनर्जी है वो किसको भेज देगा, सोर्स को भेजेगा। तो उस टाइम में एक रिवर्स यहां से ये जो वो we not ये अपना पोलरिटी चेंज कर लेगा, ठीक है। पोलरिटी चेंज करे मतलब पहले इधर प्लस था तो अब ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, और ये इस तरह से इंडक्टर से होता हुआ, ठीक है, टी थ्री से होता हुआ, ठीक है, टी थ्री से होता, ये इंडक्टर से होता हुआ, टी थ्री से होता हुआ ऐसे सोर्स को अपना एनर्जी क्या करेगा, भेजेगा। इस तरह से चलेगा ये। जब ये इस डायरेक्शन में पाई से लेके अल्फा के बीच में, pi to pi plus alpha, इसके बीच में इंडक्टर कैसे फीड करेगा, तो देखो हम लोग का एनर्जी जो है यानी इंडक्टर से लोड निकले, यानी एल से करंट फ्लो होना शुरू होगा, कहां पर आएगा, टी थ्री पर आएगा, क्योंकि टी थ्री को ऑफ नहीं होने देगा, टी थ्री थोड़ा देर के लिए कंडक्ट करेगा, ठीक है। टी थ्री, टी थ्री से फिर कहां जाएगा, बी पर, बी से कहां आएगा, सोर्स पर, सोर्स से कहां आएगा, ए पर, और ए से कहां जाएगा, ये ए से जाएगा टी वन पर, और टी वन से वापस लोड पे। इस तरह से ये साइकिल जो है एनर्जी रिलीज करने का काम करेगा। किसके क्रॉस रिलीज करेगा, तो इस, ये अपना जो स्टोर्ड एनर्जी है वापस से किसको फीड किया, सोर्स को। तो इस टाइम में ये उल्टा डायरेक्शन में चला ना, तो इसलिए इसका वोल्टेज नेगेटिव पीक के साथ ऐसा आएगा, ठीक है। उस टाइम में ये उल्टा वोल्टेज मिलेगा, ठीक। और इस दौरान में ये क्या करेगा, एनर्जी रिलीज कर दिया, ठीक है। और इस टाइम में टी वन टी थ्री क्या किया, अभी भी स्टिल कंडक्ट कर रहा है टी वन टी थ्री, तो T one T three still conduct करता रहेगा यहां से लेकर यहां के बीच में। और टी टू टी फोर तब तक भी फॉरवर्ड बायस तो है पर फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में है, ठीक है। तो इस ये वाला इतना जो वेवफॉर्म है डॉट वाला, ये वाला, ये वेवफॉर्म को फॉलो करेगा यहां तक, ठीक है। आया बात समझ में। इसके बाद जाकर क्या होगा, पाई प्लस अल्फा से लेके two pi, pi plus alpha से लेके टू पाई तक करंट इस तरह से आपका फ्लो करना स्टार्ट होगा, क्योंकि पाई प्लस अल्फा पर आप क्या कर रहे हो, थायरिस्टर टी टू और टी फोर को फायरिंग पल्स प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है। जैसे ही फायरिंग पल्स आप प्रोवाइड करोगे, ये इतना वेवफॉर्म को क्या करेगा, फॉलो कर लेगा, ठीक है, ये VBA हो गया, फॉलो कर लेगा। फिर इंडक्टर क्या करेगा, एनर्जी स्टोर करेगा, ठीक है। और इस टाइम में क्या हो रहा है, तो आपका T1 T3, T1 T3 क्या है, रिवर्स बायस्ड है। तो रिवर्स बायस्ड है तो ये वाला फॉरवर्ड बायस का वोल्टेज है और ये वाला रिवर्स बायस्ड का वोल्टेज है इस साइकिल में। तो इतना वोल्टेज को यहाँ से है ना रिवर्स बायस, इतना वोल्टेज को यहाँ से ये वोल्टेज को T1 T3 क्या करेंगे, फॉलो कर लेंगे। तो इस वोल्टेज को T1 T3 क्या कर लिया, फॉलो कर लिया, ठीक है। और T, T2 T4 क्या है, फॉरवर्ड बायस्ड है। तो T2 T4 आपका फॉरवर्ड बायस्ड है, तो फॉरवर्ड बायस के क्रॉस अभी बताया वोल्टेज जीरो हो जाएगा, तो ये वोल्टेज क्या हो जाएगा, इस तरह से जीरो वोल्टेज मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो फिर अगेन किसका ऑपरेशन शुरू हो गया, तो फिर अगेन ये VBA, VAB का ऑपरेशन शुरू हो गया, जो इससे पहले हम बताए थे, यानी ये वाला जो साइकिल है फिर से फॉलो होगा। तो इस टाइम में क्या होगा, तो देखो इंडक्टर फिर एनर्जी स्टोर करके बैठेगा, तो इंडक्टर अपना एनर्जी जब तक रिलीज नहीं करेगा तब तक ये किसको ऑफ नहीं होने देगा, तो T2 T4 को ऑफ होने नहीं देगा। इंडक्टर जब तक अपना एनर्जी रिलीज नहीं करेगा, तो इंडक्टर को एनर्जी रिलीज करने के लिए मान लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर फायरिंग पल्स हम लोग दे रहे हैं, omega T is equal to two pi plus alpha पर हम लोग फायरिंग पल्स दिए हैं इस जगह पर, ठीक है। तो आप यहाँ पर जब फायरिंग पल्स दे रहे हो, थोड़ा तिरछा हो गया, आप यहाँ पर जब फायरिंग पल्स आप दे रहे हो इस जगह पर, तो 2 पाई से लेके 2 पाई प्लस अल्फा के बीच में ये इस तरह का वेवफॉर्म फॉलो करेगा, ये अपना एनर्जी रिलीज करेगा, ठीक है, ये एनर्जी रिलीज किया, ठीक। उसके बाद ये क्या करेगा, इतना, इतना को फॉलो करेगा, तो ये आपका यहाँ फॉलो किया और ये आपका T2 T4 still conduct करते रहा, ठीक है, ये ऑपरेशन चलता रहेगा, ठीक है। फिर ये वेवफॉर्म कैसा बनेगा, इस तरह का वेवफॉर्म, फिर से ये एनर्जी स्टोर करेगा और फिर ये जो होगा ये क्या होगा, इस तरह से कंडक्ट करेगा और ये क्या होगा, यहाँ के बाद कुछ इस तरह का वेवफॉर्म शो करेगा, ठीक है। तो देख लो हम वही बेसिकली किए हैं, 2 पाई प्लस अल्फा से लेकर 3 पाई तक वही वेवफॉर्म बनेगा जो अल्फा से लेकर यहाँ के बीच में बनाए हैं, ठीक है। हम बताए थे कि 0 से लेकर अल्फा का बाद में बताएँगे, देखो 0 से लेकर अल्फा के बीच में एग्जैक्टली वही वेवफॉर्म बनेगा जो 2 पाई से लेकर 2 पाई प्लस अल्फा के बीच में बनाए हैं, यानी ये वाला वेवफॉर्म यहाँ आएगा, इस जगह पे बना देंगे, और ये वाला वेवफॉर्म एनर्जी रिलीज कर रहा है करंट का, तो करंट का एनर्जी रिलीज करवा देंगे। यहाँ पर क्या हो रहा है, ऐसा वेवफॉर्म बना है तो ये वाला वेवफॉर्म यहाँ बना देंगे। यहाँ पर क्या है, ये कंडक्शन है, तो ये भी यहाँ ऐसे कंडक्ट करेगा, ठीक है। तो ये जो है आपका वो कंप्लीटली क्या बन गया, वेवफॉर्म बन गया। ये सारे ओमेगा टी एक्सिस होते हैं, आप लोग काइंडली लिख लीजिएगा।
ठीक है, तो ये आपका कंप्लीट क्या रहा, वेव फॉर्म रहा। ये आपको नीट एंड क्लीन बनाना है, ठीक है। आप जब एक बार आप वेव फॉर्म बनाते हो तब लास्टली आप क्या कैलकुलेट करते हो, एवरेज वोल्टेज, यानी ये आउटपुट वोल्टेज आपको कैलकुलेट करके बताना है, ठीक है। तो आप जो है हम आपको एवरेज वोल्टेज कैलकुलेट करके बता देते हैं, ठीक है। तो आप जो है एवरेज वोल्टेज कैलकुलेट करोगे we not. We not कैसे कैलकुलेट करते हो, length of the curve divide, sorry area under the curve आप निकालते हो। क्या होता है, area under the curve divided by length of the curve. और एरिया अंडर द कर्व आप कैसे निकालते हो, तो इसके लिए आपको कैलकुलस का सहारा लेना पड़ेगा। एरिया आपको कैसे निकालोगे, एरिया अंडर द कर्व आपको, ये एरिया अंडर द कर्व आपको कितना है ये निकालना पड़ेगा। तो देखो ये फंक्शन कौन सा होता है, तो V M sine of omega T का ये वाला फंक्शन है, ठीक है। आप कहां से कहां तक इंटीग्रेट करोगे, तो देखो आपको इसको ये फंक्शन हो गया, आप इसको इंटीग्रेशन करोगे, डेरिवेटिव क्या लोगे, डी ऑफ ओमेगा टी, ये आपका क्या रहेगा, डेरिवेटिव रहेगा, ठीक है। अब आप इंटीग्रेट कहां से कहां करो, तो ये देख लो, ये पाई से लेकर कहां तक आपका कंडक्ट कर रहा है, तो पाई प्लस अल्फा तक, यहां से ऐसे कंडक्ट कर रहा है पाई प्लस अल्फा तक, तो यहां तक आपका टी वन टी थ्री है, और यहां से लेके टी टू टी फोर यहां तक कंडक्ट किया है, और ये फिर अगेन टी वन टी थ्री यहां तक, और रेस्ट टी वन टी थ्री यहां कंडक्ट किया है, ठीक है। हाँ, टी वन टी थ्री हो गया, टी टू टी फोर हो गया, ठीक है। और ये उधर कंडक्ट और करेगा, ये यहां पर आपको कंडक्ट करेगा, आ, टी टू टी फोर, ठीक है। ये यहां पर कौन कंडक्ट करेगा, तो हम थ्री पाई के बाद और बनाते फोर पाई तक, तो फोर पाई में कौन करता, टी टू टी फोर, उसका इधर आता, तो यहां पर कौन कंडक्ट करेगा, टी टू टी फोर, ठीक है। यहां से यहां तक कौन कंडक्ट किया है, टी टू टी फोर, ये कंडक्ट किया है टी वन टी थ्री यहां तक, फिर ये कंडक्ट किया है टी टू टी फोर यहां तक, फिर इधर कंडक्ट किया है टी वन टी थ्री, फिर और बनाते हैं हम लोग, ठीक है, नहीं बनाए हैं, ठीक। तो आपका ये टी वन टी थ्री कहां तक कंडक्ट किया है, तो ये है अल्फा और ये है आपका पाई प्लस अल्फा तक, तो lower limit alpha, upper limit pi plus alpha. और लेंथ ऑफ द कर्व, तो फुल वेव जब आपका रहता है तो length of the curve always pi लेते हैं, हाफ वेव रहेगा तो लेंथ ऑफ द कर्व आपका कितना लेंगे हम लोग, टू पाई लेंगे, ठीक है। तो याद रखना इसको आप इस इंटीग्रेशन को सॉल्व कर दो तो ये वन बाई पाई हो जाएगा, ये वी एम बाहर निकाल दो तो ये वी एम हो गया, इंटीग्रेशन आपको करना है अल्फा से pi plus alpha sine of omega t d of omega t, ये हो गया V M by pi. Sine omega t का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस ऑफ, तो इसका हो जाएगा minus cos of omega t, lower limit alpha upper limit pi plus alpha. बस आप लिमिट पुट कर दो तो वी एम बाई पाई इसका हो जाएगा minus of Pi plus alpha minus minus plus cos of alpha, ठीक है। ये आपका कितना वैल्यू हो जाएगा, तो ये आपका माइनस कॉस अल्फा होगा। सेकंड क्वाड्रेंट में चला गया ना, ऑल साइन टेन कॉस, तो सेकंड क्वाड्रेंट में ये ऑल साइन टेन, ये थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाएगा। पाई प्लस अल्फा आपका इस थर्ड क्वाड्रेंट में लाई करेगा, तो इसका value minus of cos alpha होगा। तो माइनस ऑफ कॉस अल्फा और ये माइनस प्लस कॉस अल्फा होगा, cos alpha cos alpha two cos alpha हो जाएगा। तो आपका वैल्यू कितना निकलेगा, V M by pi cos of two alpha. तो आपका वी नॉट का वैल्यू कितना आया, इतना आ गया, ठीक है। तो आपका we not का जो वैल्यू है हम यहाँ ऊपर लिख देते हैं, हो सकता है नीचे आपको ना दिखे। We not का वैल्यू कितना आएगा, V M by pi cos of two alpha. This is your average output voltage, ठीक है, वी एम बाई इतना, ठीक है। अच्छा टू, टू यहाँ ये होगा कॉस, ये कॉस अल्फा और cos alpha, two cos alpha होगा ना, तो ये हो जाएगा two cos alpha, two cos alpha, ये टू वी एम होगा, ठीक है, two V M by pi, ठीक है, ये टू आगे आ जाएगा, तो two V M by pi cos alpha, this is your average output voltage, ठीक है। तो ये था आपका कंप्लीट आरएल लोड, जो आपका क्वेश्चन 16 नंबर पूछा था, इतना आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। वंस अगेन जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो का जो टेस्ट का स्कॉलरशिप टेस्ट का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, आप काइंडली चेकआउट कीजिए, जल्दी चेक कीजिए और जल्दी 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 यहाँ रजिस्ट्रेशन करवाइए। और 22 मई को आपका एग्जाम है, ताकि आप completely free of cost JEE का तैयारी यहाँ पर कर सके। Till then thank you very much.